24 अक्टूबर को शरद पूर्णिमा है और इसी दिन चंद्रग्रहन भी है जोतीश के मताबिक इस दिन विशेश योग बनने जा रही है इस दिन सत्य नरायन के वरत में इंद्र और लक्षमी की पूजा भी की जाती है और ये आश्विन शुकल पक्ष के पूर्णिमा भी होग इससे अद्भुत संयोग बन रहा है भारत वर्ष में चंद्र ग्रहन पूरी तरसे दिखाई देगा हाँ जो आगे चंद्र ग्रहन आएगा वो जो ग्रहन है वो होगा शर्द पूर्णिमा उस दिन रहेगी उस दिन बड़े मतलब अच्छे संयोग है हाँ ये जो 24 अक्तूबर 24 अक्तूबर को ये चंद्र ग्रहन है और उसमें शर्द पूर्णिमा और इसके साथ साथ जो है सत नारायन का ब्रत और इसके साथ साथ हम यहाँ जो है इंद्र की पूजा और लक्ष्मी की पूजा भी इस दिन करते हैं ये विधान है हमारे यहाँ क्योंकि ये अश्विन शुकल बक्ष की पूर्णिवा होगी वैसे जहां तक इसमें चंद्रग्रहन का बक्ष है वो एक अलग स्थिती रखता है भारत वर्ष में वो चंद्रग्रहन पूरी तरह से दिखाई देगा समय कुछ निर्दारित होगा हमें है उसका वो एक बज़ के पांच मिनट अठारा सेकिंड पर शुरू होगा हाँ 28 और 39 में और मोक्ष जो होगी वो 26 बज़ के यानि के दो बज़ करके 24 मिनट पर उसका मोक्ष हो जाएगा ये आस्टेलिया में, संपूर एशिया में, योरोप में, अफेरीका में, कनेडा में, हिंद महासागर में दिखाई देगा 24 औक्टूबर चंदर ग्रहन दिखाई देने का समय रातरी 1 बज़ कर 5 मिनट 18 सेकिंड पर शुरू होगा और रातरी 2 बज़ कर 24 मिनट पर मोक्ष होगा भारत के अलावा ये चंदर ग्रहन ऑस्ट्रेलिया, अफ्रिका, अमेरिका, कैनेडा, हिंद बहासागर में भी दिखाई देगा जोतिश के मताबिक इसमें 9 घंटे पहले विशेश सावधानिया भी रखनी होगी क्योंकि सूरिय ग्रहन में 12 घंटे पहले सूतक प्रारंब हो जाता है जिसमें किसी तरह का खान पान नहीं करते, लगुशंका या दिर्ग शंका से भी बचने का प्रयास रहता है क्या सावधानिया रखनी पढ़ेंगी समय है और कोई लगुशंका या दिर्ग शंका से भी बचने का प्रयास रहता है क्योंकि पलूशन तो है इसमें जो है ना गैसे निकलती है चंद्रमा है या सूरिय है तो इसमें हम अपनी और से परयावरन को कोई आसुरक्षित ना करें इसके लिए सावधानिया बरतनी पढ़ती है इसमें जैसे कोई व्रिद है बुजूर्ख है जो लोग चल फिर नहीं सकता या बीमार है वो किस तरह पूजा और चना करें देखिए वो पूजा भावना से करेगा शनान दान करेगा लेकिन उन्हें खाने पीने के लिए मनाही नहीं हो सकती कारण यह है काया रक्षति धर् है वो शरीर की रक्षा है तो उसमें बालक भी आ गए चोटे बालक है जो मतलब भूख प्यास आलना कि वैसे क्या है रात को है यह तो उस समय लेकिन फिर भी इसका सूतक तो जो है ना साम को चार बज़ के पांच मिनट और 18 सेकिंड पर सुरू हो जाएगा तो रात प्री का भूजन भी मतलों जैसे हम करते हैं आम तोर पर तो वो फिर एक तरह से बादीत है उसको नहीं किया जाना चाहिए सुर्य ग्रहन और चंद्र ग्रहन के समय प्रयावन को और सुरक्षित ना करें इसके लिए भी विशेश सावधानिया बरतनी होती बरतनी चाहिए इस दोरान खास्तोर पर पूजा का विधान भी है मगर जो लोग बुजुर्ग हैं बेमारी से पिरित हैं या चल फिर नहीं सकते वो स्लान पूजा अर्चना दान पुर्णे आधी कर सकते हैं और ऐसे लोगों को खाने पिने की मनाही भी नहीं रहेगी क्योंकि हमारा सबसे पहला धर्ब शरीर की रक्षा करना है और इसका सूतक शाम चार बचकर पांच मिनट 18 सेकिंड पर शुरू हो जाएगा इसलिए रात्री का भोजन भी बाधित रहेगा क्योंकि सूतक के समय खाना बनाना और खाना निशेद माना जाता है बाकी जहां तक राशियों का सवाल है मेख से लेकर के और मीन राशी तब केवल दो ही राशियां ऐसी हैं जिन में इसके लिए अच्छा परभाव दिखाया गया है मेरी मेzh राशी अब आपकी जनम राशी क्या है और परसिद्ध राशी क्या है यह शायद आपको पता नहीं होगा केवल लाम से आप अन्यथा सभी के लिए कहीं न कहीं कोई चिंता, कोई रोग, कोई भै, कोई चोट या कोई आर्थिक हानी इस तरह के उसमें अर्थ दर्शाए गाते हैं। अशोकी आदव, News18, हर्याणा.